दुनिया के किसी भी कोने में रहने वाला सनातन धर्म का उपासक इस आरती के बिना अपनी प्रार्थना अधूरी समझता है रोजाना करोणों लोग इस आरती से प्रभू की अर्चना करते हैं एक एक शब्द आत्मा को स्पर्ष कर जाता है दिकिन क्या आप जानते हैं कि इस आरती के रचईता कौन थे? बड़ी बिडंबना है कि करोणों लोगों द्वारा सास्वर पाठ की जाने वाली आरती के रचईता के बारे में लोगों को जानकारी ही नहीं है ओम जै जगदीश हरे इस आरती के रचईता का नाम है पंडित शर्द्धा राम फिलौरी जो की धर्म प्रचारक, लेखक, संगीतग्य, जोतिशी और समाज सुधारक थे इस विश्व प्रसिद्ध आरती की रचना उन्होंने सन 1870 में की थी सिर्फ रचना ही नहीं, धुन भी उन्होंने ही तयार की थी इस महान आत्मा का जन्म 30 सितंबर 1837 को फिलौर पंजाब में हुआ था इनके पिता जै दयालो जी एक प्रसिद्ध जोतिशी थे बच्पन से ही शद्धा रामजी इतने कुशागर थे कि मात्र दस वर्ष की आयू तक ही कई भाशाओं का ज्यान अरजित कर चुके थे लोग इस बालक की कुशागरता से प्रभावित होते थे लेकिन किसी को मालूम नहीं था कि इस बालक की रचना युगों तक प्रचलित रहेगी अध्वीतिये लेखक पंडित फिलौरी को सर्व प्रथम हिंदी उपन्यास भाग्यवती लिखने का श्रे भी जाता है उन्होंने बाईवल का भी आंशिक अनुवाद गुरु मुखी में किया था उन्होंने महाराजा रंजीत सिंके शासनकाल पर आधारिक पुस्तक सिखन दे राजदी विथियां का लेखन भी किया इसके अतिरिक्त पंजावी बाच्चीत, सत्यधर्म मुक्तावली, शतोपदेश, सत्यामृत प्रवाह और सलय प्रवाह नामक पुस्तकों का लेखन भी किया वह समाच सुधारक भी थे जाती पाती के बंधन को ना मानने वाले पंडित जी ने महताब कौर से शादी की थी, जो की सिख परिवार से संबंधित थी वह बाल विवा, लड़के लड़की में भेदभाव, नवजात कन्याओं की हत्या जैसी कूरीतियों के विरोधी थे उन्होंने इस्त्रियों को समान अधिकार दिलवाने और उनके शिक्षा का समर्थन एबं प्रचार भी किया पंडित शद्धाराम फिलॉरी 1857 के प्रथम सुतंतरता संग्राम से प्रभावित होकर लोगों को एकत्रित करके देशभक्ती की गाथाएं सुनाते थे अंततर ब्रिटिस सरकार ने उन्हें फिलॉर से पलायन करने का हुक्म दिया वह पहले अमरित सर और फिर लाहौर पलायन कर गए अध्वीती आरती के रचेइता पंडित शद्धाराम फिलॉरी यदपी हमारे बीच सशरीर नहीं है परन्तु आत्म विभोर करने वाली जगत के इश्गा गुनगान करने वाली आरती के प्रत्येक शब्द में उनकी छवी विराजमान है